हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने आज के दिन और एक कंपनी से रिलेटेड यहाँ पे रिक्वेस्ट की है, जो कि हम लोग को एक share के बदले दस share देने यहाँ पे जा रही है। मतलब ऑब्वियसली हम लोग कह सकते हैं स्प्लिट बोनस की यहाँ पे बात हो रही है। सो अगेन कहना चाहूँगा, इस कंपनी के बारे में हम लोग को डिटेल जाननी पड़ेगी, कंपनी करती क्या है, क्या कंपनी अच्छी है। सिर्फ इसके चक्कर में अगर आप जाओगे तो आप बुरे, बहुत ही बुरी तरीके से आगे भी फंस सकते हो। तो उसी से रिलेटेड हम लोग देख लेते हैं कि कंपनी कैसी है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, आज के दिन आप देख सकते हैं बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। सारे वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इन केस अगर आप तक कोई भी वीडियो नोटिफिकेशन के इशू के कारण नहीं पहुंचा है तो आप आपको अपडेट रख सकते हो। STOCK MARKETCLASSES को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि ये कंपनी पॉपुलर, मतलब रिटेल इन्वेस्टर लेके आ जाते हैं कमेंट सेक्शन में ऐसे कंपनी के बारे में कि एक के बदले दस share, मतलब इसके कारण ही वो पॉपुलर है, वरना इससे पहले कोई पूछेगा भी नहीं उस कंपनी को। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोगों का मेन काम है हमेशा की तरह वो फंडामेंटल स्ट्रांग हो, वीक हो, कैसे भी हो, सबसे पहले हम लोग वही देखेंगे कि कंपनी क्या काम करती है। तो मेन इंडस्ट्री इनकी है रियल इस्टेट से रिलेटेड, और भी कुछ काम करती होगी बट रियल इस्टेट में इनका मेन बिजनेस है। मार्केट कैप की बात करें तो मात्र 1700 करोड़ का मार्केट कैप है, मतलब small cap company. Small cap मतलब ये ऐसा पकड़ लेना, वॉलेटिलिटी आज 100, कल 10, कल 10, कल एक डेढ़ सौ, दो सौ, वापस 100, समझ रहे हो ना, ऐसी चीज़ें यहाँ पे होती रहती है। देन अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे कंपनी के रिसेंटली नंबर आप देख सकते हो, प्रॉफिट है, बट एक बहुत ही ध्यान देने वाली बात है कि देखिए स्मॉल कैप है ना, तो प्रॉफिट देख लेना, इनका सेल्स देखो कितना होता है, 10 करोड़, 10.5 करोड़ वो सेल हुआ, एंड उसमें से जो प्रॉफिट की अगर हम लोग बात करें तो पचास, पचास लाख नहीं, 74 लैक्स का प्रॉफिट है। मतलब कितनी छोटी कंपनी आप लोग इससे अंदाज़ा यहाँ पे लगा सकते हो। डायरेक्टली bonus split, dividend, buyback, इसके चक्कर में नहीं पड़ना होता है। ये पॉइंट आपको एक जताता है कि कंपनी बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। ये रिस्की मतलब कंपनी आगे चलेगी नहीं चलेगी, ये बैलेंस शीट सब कुछ इसका देखना पड़ेगा। चलो बैलेंस शीट का नाम लिए तो जंप कर ही लेते हैं बैलेंस शीट के ऊपर। सो दोस्तों, सबसे पहले अगर हम लोग बात करेंगे रिजर्व्स, कंपनी के रिजर्व्स देख लेना, 92 लैक्स में यहाँ पे रहेंगे, 0.92 करोड़ मतलब 92 लैक्स बट माइनस में है। सो माइनस में रिजर्व मतलब हम कह सकते हैं ये अच्छा डेटा नहीं होता है। इसके पहले प्लस में था बट लास्ट ईयर माइनस हुआ एंड उसके बाद में तो और भी बढ़ गया नेगेटिव इसमें। सो ऐसे सिचुएशन में अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे स्प्लिट होते हुए देखने को मिल रहा है बोनस, मतलब कह सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा डाउटफुल है। लॉन्ग टर्म की बात करें तो कोई भी कर्जा नहीं, चलो अच्छी बात है। शॉर्ट टर्म की बात करें, यहाँ पे भी जीरो जीरो नज़र आ रहा है। कंपनी बहुत छोटी है, यहाँ पे तो सब सिंगल डिजिट में ही नंबर्स देखने को मिल रहे हैं, सब कुछ जीरो ही नज़र आ रहा है। कैश देख लेते हैं, कैश की भी बात करें तो बहुत ही छोटी कंपनी है, समवेयर अराउंड 1 करोड़ 39 लैक्स की कैश है, आप लोग यहाँ पे कह सकते हैं। सो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा छोटी कंपनी है एंड यहाँ पे जो पैरामीटर्स देख के मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ ये कंपनी बहुत ज़्यादा रिस्की है, राइट। आज ये कंपनी जैसे मैंने बताया कि 100 है, कल पता नहीं 10 की हो जाए, वापस कल 100 पे हो जाए, ऐसे इस तरीके के फ्लक्चुएशन आप लोगों को इस कंपनी में देखने को मिल सकता है। ये डेटा देख के अंदाज़ा आ जाता है।
दोस्तों, ये कंपनी की अगर हम लोग बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप देख सकते हैं सितंबर 19 से लेकर दिसंबर 20 एक साल का डेटा है। हम लोग मोटा मोटी पकड़ सकते हैं। 69 पहले था, देन 73 हुआ, अच्छी बात है, देन 72, देन अगेन 66। सो प्रमोटर की कोई भी यहाँ पे होल्डिंग गिरवी नहीं है। प्रेजेंट होल्डिंग 66, 67 है, कह सकते हैं चलो ठीक ठाक है, ऐसी कोई बात नहीं है। देन अगर हम लोग बात करें next promoter holding, promoter holding मतलब नेक्स्ट शेयर होल्डिंग, तो डायरेक्टली एक ही शेयर होल्डिंग है एंड वो है पब्लिक। यस दोस्तों, पब्लिक की बात करें सो 30, 30, 26, 27, 33 तक पब्लिक यहाँ पे जाती हुई देखने को मिल रही है। मतलब इससे रिलेटेड अगर आपको ओवरऑल एक, अ, ग्राफ वाइज अगर आपको समझना है तो एक काम कर लेता हूँ, ये वाला डेटा ओपन करता हूँ, यहाँ से समझ में आएगा। देखिए सिर्फ दो ही कलर है, एक ब्लू एंड एक ऑरेंज। ब्लू मतलब प्रमोटर हम लोग कह सकते हैं, ऑरेंज मतलब पब्लिक। इसका अर्थ समझ रहे हो, कोई भी यहाँ पे F I S, D I S इस कंपनी में पैसा डाले ही नहीं है, फॉरेन इन्वेस्टर नहीं है, ना ही कोई म्यूचुअल फंड है, कोई इंस्टीट्यूशन नहीं है, कोई एल आई सी नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ प्रमोटर एंड बाकी बचे हुए पब्लिक। सो ऐसी ये कंपनी एंड पब्लिक की शेयर होल्डिंग बढ़ रही है, मतलब आप समझ सकते हो थोड़ा सा संभल कर यहाँ पे चलना चाहिए। ये एक छोटे मोटे ऊपर के पैरामीटर नज़र यहाँ पे आ रहे हैं, ये देखनी होती है बातें दोस्तों। सिर्फ एक के बदले 10 शेयर एंड उससे क्या फ़र्क पड़ता है, अगर आप उससे इंटर भी करोगे क्या मिलेगा आपको, आपका इन्वेस्टमेंट तो सेम ही रहेगा। हाँ, पुराने शेयर होल्डर है उनको इस चीज़ का फ़ायदा ज़रूर होता है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें कंपनी का सितंबर का डेटा यहाँ पे अवेलेबल है, सितंबर जून 20, सितंबर 20 का डेटा है। नेट प्रॉफिट की भी अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपरली डेटा अवेलेबल नहीं है, तो हम लोग कह सकते हैं कि तो बहुत ही ज़्यादा वियर्ड कंपनी ये नज़र यहाँ पे आ रही है। एंड ऐसे कंपनी आप लोगों को कहाँ पे मिल जाते हैं, मैंने इससे पहले भी आप लोगों को ये चीज़ें सिखाई है। ऐसे कंपनी आपको मिल जाएंगे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर, एनएसई के ऊपर ऐसे कंपनी आपको मिलेंगे नहीं, बहुत ही मतलब रेयरली 0.001% अगर कोई रहेगी तो ऐसी वियर्ड कंपनी जो रहती है यूजुअली बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर ही रहते हैं, जो कि हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया है। अगर हम लोग बात करें, देखिए कॉर्पोरेट एक्शन कंपनी में 17 तारीख को एक्स डेट है, स्प्लिट होने जा रहा है। आप कह सकते हो STOCK SPLIT फ्रॉम 10 रुपये से 1 रुपये यहाँ पे होने जा रहे हैं, मतलब जिसके पास एक शेयर रहेगा उसको 10 मिल जाएंगे। बट अगेन कहना चाहूँगा इसका अर्थ ये नहीं कि प्राइस कंपनी का सेम रहेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, डिवाइड बाय 10 हो जाएगा तो एडजस्टमेंट तो बिल्कुल सेम ही नज़र यहाँ पे आ जाएगा। सो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इस कंपनी का प्राइस है समवेयर अराउंड 800 रुपीज़ का, डेढ़ परसेंट का हम लोगों को यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। पिछले अगर हम लोग बात करें टेंथ मार्च के, एंड कंपनी का ग्राफ देख लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बहुत ही कम वॉल्यूम है इसमें, सिर्फ अगर ऐसा लगता है, ये देखिए सर्किट्स टाइप ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है, बहुत ही कम वॉल्यूम है यहाँ पे। एंड जैसे मैंने आपको बताया कि पब्लिक ज़्यादा नज़र यहाँ पे आती है, पब्लिक के साथ यहाँ पे ऑपरेटर भी ज़्यादा रहने के चांसेस ज़रूर है। ये देखिए अप्स एंड डाउन्स देख लेना, यहाँ पे छः महीने के चार्ट की बात करें बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। एक साल की बात करें, 5 साल तो ज़्यादा कोई डेटा मिलेगा नहीं, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं 2015 में 27 रुपये का था एंड अभी बढ़ाकर हम लोग कह सकते हैं समवेयर अराउंड 3000% का यहाँ पे जा चुका है। बट जितने भी पैरामीटर्स हम लोगों ने देख लिए, मैं अगेन कहना चाहूँगा एक के बदले 10 शेयर मिलेंगे तो इसका अर्थ ये नहीं कि अगर आप बोल रहे हो कि मैं एक शेयर खरीद लेता हूँ 800 का, बाद में 10 हो जाएंगे और मैं इसको 800 पे बेचोगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। वो दोस्तों आप बेचने जाओगे तो ये 80 रुपये का वो शेयर रहेगा। एडजस्टमेंट बिल्कुल सेम रहती है। जो नए लोग हैं उनको ये बार बार बताना पड़ता है क्योंकि ये जो गलतफहमी रहती है ये मैं भी उससे जा चुका हूँ। जब आप लोग नए स्टेज में रहते हो, आपको इतना नॉलेज नहीं रहता है, सो मुझे भी लगता था कि बोनस स्प्लिट से ऐसा फ़ायदा होता है, तो उसका फ़ायदा होता है, बट वो लॉन्ग टर्म वालों को होता है। सो क्या ये कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी है? तो दोस्तों मुझे बिल्कुल भी ये कंपनी इतनी लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी नहीं लगी। कंपनी का नाम आप यहाँ पे देख सकते हो, आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हो, Ward Wizard Innovations and Mobility Limited. So अगर आप चाहो तो इनकी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हो, वहाँ पे आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। कंपनी का एक्सपीरियंस 10 साल का है, हम लोग ये भी कह सकते हैं। मार्केट के हिसाब से कंपनी 2015 पे हम लोग को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे यहाँ पे देखने को मिली है। एंड अभी तक का परफॉर्मेंस कंपनी का शानदार ही, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। बट अगर हम लोग कंपनी का बाकी का डेटा देख लेते हैं, जैसे कि स्पेसिफिकली बैलेंस शीट मुझे अच्छी नहीं लगी, खास करके रिजर्व्स नेगेटिव में देखना, उसी के साथ साथ कंपनी के रिसेंटली नंबर्स भी यहाँ पे हम लोग को अच्छे देखने को नहीं मिले। यहाँ पे कोई भी फॉरेन इन्वेस्टर डीआईएस भी देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहे, सिर्फ पब्लिक एंड प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पे देखने को मिल रही है, वो भी एक छोटी सी फ्लक्चुएशन मैनर में। सो ऐसे कंपनी में वापस कहना चाहूँगा, जिन लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में रिक्वेस्ट किया था इससे रिलेटेड वीडियो बनाओ, तो मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि आप लोगों ने संभल के रहना चाहिए ऐसे कंपनी से रिलेटेड। आप चाहो तो रिस्क ले सकते हो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपनी खराब है, आप देख सकते हो कंपनी का परफॉर्मेंस यहाँ पे ज़रूर ऊपर ही जा रहा है। मैं क्या बोलूँ आपको, 3000% के भी रिटर्न है। बट जैसे मैं कहता हूँ कि जो मेरी स्टडी है उसके बाहर जाना मैं पसंद नहीं करेगा। जो मैं चीज़ें यहाँ पे मैंने सीखी है, देखिए इस दायरे में रहना मैं पसंद करता हूँ। इसमें जो कंपनी आएगी चलो हम लोग उसको कंसिडर करेंगे। जो कोई भी कंपनी बाहर की हो, इससे जो हमारे रडार पे फिट नहीं होती है, ऐसी कंपनी चाहे वो कितना भी 10,000% के भी रिटर्न दे तो भी मैं उसको अवॉइड करना ही पसंद ज़्यादा करूँगा। सो न्यूज़ तो बहुत अच्छी है कि एक के बदले 10 share यहाँ पे मिलेंगे। एंड जो भी लोग इसके चलते कोई share खरीदना चाहते हैं, फॉर्मेलिटी के हिसाब से मैं कहना चाहूँगा 17 तारीख एक्स डेट है, मतलब इसके एक दिन पहले 16 तारीख तक अगर आप लोग खरीदते हो तो आप लोग एलिजिबल हो जाओगे। ऑटोमेटिकली 17 तारीख को ये share आपको 800 पे नहीं देखने को मिलेगा। 17 तारीख को ये share आपको 80-85 रुपये जैसे भी जिस लेवल पे रहेगा उस हिसाब से डिवाइड बाय 10 आप लोगों को वो देखने को मिलने वाला है। सो अगेन कहना चाहूँगा, bonus buyback split dividend इस चक्कर में कभी भी कोई share खरीदना नहीं होता है। एंड कंपनी के जितने भी पैरामीटर्स मैंने देख लिए, कंपनी प्रॉफिट जरूर कमा रही है, अच्छा परफॉर्मेंस है, बट ये बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी रिस्की कैटेगरी वाली ये स्टॉक मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। सो मैं अगर आपकी जगह पे होता तो bonus buyback split dividend को मैं हमेशा साइड रखना पसंद करता हूँ। एंड कैपिटल गेन की अगर मैं बात करूँ तो ये कंपनी मुझे बहुत ज़्यादा रिस्की लगती है, जैसे मैंने 3 से 4 बार रिपीट किया है एंड यही मैं कहना चाहूँगा। एंड इसीलिए मेरा फाइनल डिसीजन यही रहेगा कि मैं ऐसे कंपनी से दूरी बरतना ही पसंद करूँगा। अगर आपको बोनस स्प्लिट के चलते ही कोई share में कूदना ही है ऐसे ही, तो जाओ डिक्सन टेक्नोलॉजी है, एस्ट्रल पॉली है, वहाँ पे जाओ, वहाँ पे नुकसान भी नहीं, कल वो गिर भी गए तो वो ऊपर खड़े रह सकते हैं। इस कंपनी का कमबैक मैं बता नहीं सकता, कंपनी का डेटा इसीलिए तो इतना टाइम हम लोग खर्च करते हैं, कंपनी का डेटा देख के ये समझ में आता है कि यहाँ पे मुझे वो रिस्की नज़र आता है। मैंने डेटा देख के यहाँ पे सिर्फ बात यहाँ पे की है। सो फाइनल डिसीजन मैं आप ही के ऊपर छोड़ूंगा, अगर आपको अच्छा लगे तो आप लोग जा सकते हो, अगर आप चाहो तो इसको अवॉइड भी कर सकते हो। जो सही लगे आप अपना डिसीजन कमेंट सेक्शन में यहाँ पे ज़रूर बता लेना। एंड वापस कहना चाहूँगा दोस्तों, ऐसे कंपनी भी स्टडी करना इंपॉर्टेंट होता है, ऐसा नहीं कि हमारे जितने स्टॉक्स है उसी के दायरे में रहो।
नॉलेज तो एटलीस्ट मिल जाती है। आप चाहो तो कंपनी की वेबसाइट विजिट कर सकते हो। कंपनी करती क्या, एक नया कुछ तो सीखने को मिलेगा, एक एडिशनल पॉइंट सीखने को मिलेगा, क्या फ़र्क पड़ता है, नॉलेज कभी वेस्ट नहीं जाएगी, फ्यूचर में कभी ना कभी कहीं ना कहीं काम पे आ सकती है। सो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा। सो आई आशा करता हूँ वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड share कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।